तो क्या है कि ना विषय पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, एक छोटी सी बहुत पुरानी कहानी सुनाता हूँ। एक बहुत ही शक्तिशाली योद्धा था। पहले के समय पे युद्ध हुआ करते थे, लोग आते थे स्टेडियम में, जैसे आजकल मैच होता है, और दो लोगों के बीच युद्ध देखते थे। और उस युद्ध में कोई सीमा नहीं होती थी, सामने वाले को कब तक मारना है, क्या मारना है, कुछ नहीं होता था। तो एक योद्धा इतना बलवान था, वो हर बार जीतता था। मतलब अगर उसके सामने कितना शक्तिशाली क्यों ना आ जाए, वो हर बार उसको पटक देता था। तो एक दिन महाराजा ने कहा कि भाई एक बड़ा फंक्शन करते हैं, बड़ा प्रोग्राम करते हैं। और बहुत से लोग आए, दुनिया के सब राजा महाराजा और बहुत दूर से जनता आई, अमीर गरीब हर तरह के लोग आए। और उस दिन वहाँ पर उस योद्धा जो कभी हारता नहीं था, उसका सबसे बड़ा युद्ध था। और पहले के समय पर लोग दांव लगाते थे कि ये योद्धा पे हम दाव लगाएँगे, ये जीता तो हमारे पास ही आएगी संपत्ति, वो योद्धा पर वो दाव लगाएँगे, वो जीता तो उनके पास संपत्ति आएगी। तो सबने उस योद्धा पर जो हारता नहीं था, लगभग सबने दाव लगाया। लेकिन महाराजा और उनके इर्द गिर्द कुछ लोगों को पता था कि भाई इस बार तो सब इस योद्धा पर ही दाव लगाएँगे। तो उन्होंने कहा कि भाई इस बार तुम हार जाना। और वो योद्धा उस बड़े मैच में जिसमें सबने दाव लगाया था उस पर, वो योद्धा हार गया। और हुआ क्या, सबकी संपत्ति जिन्होंने उस योद्धा पर दाव लगाई थी डूब गई। मैंने ये उदाहरण आपको पता है पहले क्यों दिया है। कुछ कुछ बातें ऐसी है दुनिया में जो आम लोग नहीं समझ सकते। उनका जीवन शुरू होके समाप्त हो जाता है, उनको इन सब बातों के पर सोचने का समय नहीं मिलता है कि सिस्टम चलता कैसे है। आपके लिए, हमारे लिए या कुछ देश के ज़्यादातर लोगों के लिए ये जो स्टेडियम में जाते हैं, मोबाइल में दिन रात आंख गड़ाकर क्रिकेट मैच देखते हैं, उनके लिए हो सकता है कि वो देशभक्ति का विषय बना दिया गया हो टीवी मीडिया के माध्यम से, गाने बजाकर देशभक्ति वाले वहाँ पर वंदे मातरम बजाते हैं वो क्रिकेट के मैच में। एक तरफ प्लेयर मैदान में गाली गलौज करते हैं और उधर वहाँ पर वो लोग वंदे मातरम बजा रहे हैं। मतलब आप समझो, और भावनाओं का ऐसा इस्तेमाल होता है तो भाई लोग देखते ही हैं, तो टीआरपी बढ़ती है और पूरा ऐसा सिस्टम चलता है। सबको पता था, सबको लगता था कि भाई भारत इस बार वर्ल्ड कप जीतने वाला है। शुरुआत से ही ऐसा माहौल बनाया गया था कि भाई भारत तो वर्ल्ड कप जीतने वाला है, जीतने वाला है। अंत में क्या हुआ, कौन जीता? आप सोच रहे होंगे कि यार विराट कोहली रो रहा था, रोहित शर्मा रो रहा था। आप समझे नहीं बात को। किसी भी पर्टिकुलर खिलाड़ी के ऊपर कैमरा एंगल दिखाना ये एक सब रणनीति का एक ऐसा हिस्सा है जिसको मैं फिर कहता हूँ आम जन नहीं समझ सकता है। समझ रहे हो आप? लास्ट में प्लेयर्स को रोते हुए दिखाना और <laughs> क्योंकि भाई हारे हैं, उनको पता है कि दुनिया देख रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार मैंने तो बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह उठा दिया है एक बहुत बड़ी संस्था पर, और बहुत से लोगों के तो हम नाम भी नहीं ले सकते। देखो, इस देश में तीन प्रकार के लोग हैं। पहले तो वो हैं जो सिस्टम के अंदर हैं, वो सब वो हैं जो नौकरियाँ कर रहे हैं, ज़्यादातर सरकारी या उससे रिलेटेड, जो बेसिकली सिस्टम की ग्रिप में हैं और सिस्टम की ग्रिप में जो लोग हैं। दूसरे वो लोग हैं, आम जनमानुष है, उनको पता नहीं भाई अंदर क्या चल रहा है, बस वो जो मैच एंजॉय कर रहे हैं, भावनाओं में जो बहते हैं। और तीसरे पता है कौन लोग हैं? बहुत कम लोग हैं जो सिस्टम के अंदर से होते हुए निकल के आए और उनको पता चल गया है कि भैया यहाँ क्या खेल चलता है। हम उनमें से हैं, हमको पता है क्या खेल चल रहा है। अब लेकिन अब मैं यहाँ पर कोई बड़ी बड़ाई नहीं कर रहा हूँ अपनी, ये कोई बड़ा खुलासा नहीं कर रहा हूँ कि हमने बहुत बड़ी, बहुत बड़ा खुलासा कर दिया। ये नॉर्मल है। डब्ल्यू डब्ल्यू देखते हो आप? देखा है कभी? उसमें मान लो जॉन सीना अंडरटेकर का मैच हुआ, लास्ट में अंडरटेकर जीता, जॉन सीना हारा, तो देखा नहीं है वो रोते हुए आता है, उसके ऊपर कैमरा फोकस होता है, वो रोते हुए आता है, मतलब रोते हुए नहीं, लास्ट में फिर वो मतलब दुखी होते हुए, और जनता को पता होता है, बहुत से जो होती हैं जनता, मैक्सिमम को होता हो नहीं होता हो कि भाई यहाँ पर कुछ स्क्रिप्ट या कुछ भी हो सकता है ये, लेकिन फिर भी वो उसको बखूबी करते हैं। अब आप समझ जाओ भाई क्या चल रहा है। हम कहते हैं कि भाई स्पोर्ट्स को बढ़ावा दे रहे हो, ये क्या स्पोर्ट्स है, ये ये स्पोर्ट्स है क्या? आप लोग, हमारा देश ये घुड़सवारी से लेकर तीरंदाजी से लेकर जो वॉरियर स्पोर्ट्स है ना, हमारे देश के लोग वो करते थे एक समय पर। जेवलिन थ्रो, ये सब साहसी जिसे कहते हैं खेल कूद, वो सब तो उसका तो कोई प्रमोशन ही नहीं हो रहा है। क्यों? मतलब गवर्नमेंट के पास इतना पैसा है, चारों तरफ स्टेडियम पे स्टेडियम के जाल बिछा रहे हैं, लेकिन कभी एथलेटिक्स को इतना प्रमोट क्यों नहीं कर रहे हैं? मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ भाई, इंडिया में के अंदर हुसैन बोल्ट से तेज़ भागने वाले लोग निकल सकते हैं।
लेकिन पता है क्यों नहीं होता है? पता है एक सिपाही जो जीवन भर मेहनत करता है और श्रद्धा से पूरी निष्पक्ष भाव से बिना भ्रष्टाचार किए, लेकिन फिर भी वो सिपाही से लेकर सिपाही तक ही अपना पूरा जीवन जीता है और उसका कोई उसको ऊपर टॉप में पता है क्यों नहीं पहुंचाया जाता है? ये नियम है। भ्रष्टाचार इस दुनिया का नियम है। अगर प्रदूषण समाप्त हो जाएगा तो आरओ वाली कंपनियाँ क्या करेंगी? अगर बीमारियाँ समाप्त हो जाएँगी तो ये आपके ये सब डॉक्टर जो खोल के बैठ रखे हैं दुकानें, वो क्या करेंगे? समझ रहे हो? अगर लोगों को नौकरियाँ मिलने लग जाएँगी तो मोटिवेशनल स्पीकर्स का क्या होगा? समझ रहे हो? अगर ये फास्ट फूड की दुकानें बंद हो जाएँगी तो ये जिम वालों का क्या होगा? ये पूरा सिस्टम कैसे चल रहा है इसको आपने कभी एक पल भी अगर आपने सोचा होता ना तो आपके अंदर जो मोटिवेशन का भूत घुसा है कि मैं ये कर दूँगा, मैं देश के लिए मैं ये कर दूँगा, वो कर दूँगा, मैं एवरेस्ट चढ़ जाऊँगा, मैं यहाँ वो कर दूँगा, आप इन सब चीज़ों को मतलब मान लेते भाई ये सब तो फालतूपना है। ये एक तरह का मार्केट फ्लो है। मैं इसको, मैं ये नहीं कहूँगा कि भाई गलत है। जैसे मैंने आपको रेसलिंग का डब्ल्यू डब्ल्यू ई का उदाहरण दिया, ये तो एक छोटा सा उदाहरण है। बहुत सी जिसे कहते हैं स्पोर्ट्स के फील्ड में अलग अलग फील्ड में बैटिंग चलती है। Betting B E T T I N G, हाँ, सट्टाबाजी जिसको हिंदी में कहा जाता है, और भारत बाहर लीगल है। और यहाँ पर फाइनल में कोई ये दस लाख बारह लाख का कोई हिसाब नहीं चल रहा था। भारत पर अगर किसी ने पैसे लगाए होंगे तो आपको पता है कितने लगाए होंगे। बाहर की करेंसियाँ तो बहुत ही अलग हाई हैं भाई, खरबों में रुपया लगा है, खरबों में, क्रिप्टो करेंसी में तक रुपया लगा है भाई, संभालने के लिए जगह नहीं होगी, इतना रुपया लग रखा है क्रिप्टो करेंसी में। मतलब क्रिप्टो करेंसी यानी ऑनलाइन जो करेंसी है वो, इसमें मतलब ये ये पूरा कमरा भर जाएगा, जगह नहीं निकल जाएगी, इतना रुपया लगा हुआ है। और सबको लग रहा था कि भाई भारत जीतेगा, भारत जीतेगा, सबको यानी आम जनमानस को। ऊपर बहुत से ऐसे लोग हैं, ऊपर मतलब बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको पता था कि गेम क्या सीन होने वाला है। माहौल ऐसा तैयार हुआ और अंत में क्या हुआ है, सब पैसा। यही एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जो डब्ल्यू डब्ल्यू देखता हूँ उनको पता होगा। रेसलमेनिया थर्टी नाइन यानी आज से लगभग दस महीने पहले एक मैच हुआ एलए में, रोमन रेंस और कोडी रोड्स, कुछ ऐसा ही समझ लो, Cody Rhodes India, Roman Reigns Australia जैसा। सबको लग रहा था कि भाई कोडी रोड्स तो कंफर्म जीतने वाला है, सारे बैटिंग उस पर लगे हुए थे।
जीता कौन? ऐसा ही एक एक मैच हुआ था कोई स्पोर्ट्स रेसिंग कार का। ऐसे ही कई उदाहरण कई उदाहरण हैं। और ये सब कैमरा एंगल, ये सब आपको लग रहा होगा कि उसमें एक आपने तस्वीर देखी कि भाई शाहरुख खान आशा भोसले के चरण स्पर्श करके उनकी सेवा कर रहा है, ये वो कर रहा है। उनको सब कब किस समय कैमरे पर आना है, किस टाइम पे उन पर फोकस होगा, यानी उसकी भी एक अलग पेमेंट भी होती है। इसमें कुछ गलत नहीं है भाई। बाहर है ये पूरी, ये जो सेलिब्रिटी की दुनिया है ना, ये जो फिल्मी दुनिया है, ये ग्लैमर की दुनिया में ऐसे ही काम चलता है भाई। वो आलिया भट्ट या कभी वो जिम से निकलती है, वो हीरोइन है, तो उनके पास वो पेपर रज़ाई जिनको कहते हैं पहुँच जाते हैं माइक लेके, hello madam how are you, कैसे हैं आप। ये, ये सब पेमेंट पे हो सकता है, आप और हम सब चाहें कर सकते हैं, बस आपको कॉन्फिडेंस चाहिए थोड़ा सा कि यार मैं जब पब्लिक में जाऊंगा तो मैं कुछ ऐसे बोल सकूँ, और कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं है भाई, कुछ नहीं है इसके अलावा पूरा खेल। पॉलिटिक्स की दुनिया हो, फिल्म इंडस्ट्री की दुनिया हो या क्रिकेट की दुनिया हो, दिल, आप बहुत लोगों का अगर दिल टूटेगा जो सोचेंगे कि यार हो सकता है ये सच हो, लेकिन जो अभी भी सोच रहे होंगे ना, जो इतनी गहराइयों में डूबे हुए हैं अपनी इन भावनाओं में, हम, हमें भी भावनाएं, हमें आपसे ज़्यादा भावनाएं हैं, हमें आपसे ज़्यादा भावनाएं हैं, इसलिए हमने इसकी गहराई में पूरे सिस्टम के अंदर अभी भी मैं हूँ, बहुत लोगों से कनेक्टेड हूँ, बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेस के आते हैं, पड़े हैं हमारे पास और आते हैं अभी भी, लेकिन हमें किसी का चिकन नेक नहीं बनना है। मतलब चिकन नेक समझते हैं आप, ये टर्म थोड़ा ये आर्मी और इन सबसे रिलेटेड है। मतलब जब होती है ना ये इसकी मुंडी, ये चिकन यानी क्या हुआ, मुर्गी, मुर्गी की मुंडी किसी के हाथ में आ जाती है तो कभी भी कट सकती है। ये सब चिकन नेक। आपको क्या लग रहा है कि हमारे देश का सबसे बड़े सबसे डिसीजन प्रधानमंत्री मोदी लेते हैं? पीछे तो बहुत लोग हैं, वो दिखते ही नहीं है कभी। आपको क्या लग रहा है कि ये जो जितने चेहरे सामने आपको दिख रहे हैं, दे आर जस्ट फेसेस. बड़ी बड़ी शक्तियाँ बैठी हुई हैं भाई, जो कभी दिखती ही नहीं है। और ये सब खेल चलता है बस टीवी में। मैंने कहा ना, ये लोग बात करते हैं अलग क्लाइमेट चेंज की, ये इन्वायरमेंटल प्रदूषण की। अरे एक बात बताओ, जो लोग बात कर रहे हैं करप्शन समाप्त करने की, भाई करप्शन समाप्त हो जाएगा तो पूरा देश बैठ जाएगा आज। ये रियलिटी है, रियलिटी। क्या करोगे भाई? जो लोग सोचते हैं ना अभी भी, जिनके अंदर ब-, ब-, बुखार है कि भाई हम सिस्टम में जाएंगे, आईएएस बनेंगे, आईपीएस बनेंगे, नेता बनेंगे, बदलाव लाएंगे, आप बदल जाओगे। आपके अंदर इतनी भी शुद्धता होगी ना, वो भी समाप्त हो जाएगी। फिर आप पता है क्या करोगे? व्लॉगिंग करोगे, व्लॉगिंग घुमा फिरा कर आप मतलब वही काम करोगे जो अभी सैफ अली खान अपने बेटे के साथ कर रहा है, तैमूर।
वो उनको पैसे दे दिए मीडिया वालों को कि हम लोग आने वाले हैं भाई, सवाल पूछना हमसे, ये वो। ये फिक्स चलता है भाई पूरा। और अभी जो फेमस हमारे देश के आई ए एस हैं टॉप कैडर के, वो यही तो कर रहे हैं। तो आप लोग, मैं अभी फिर कहता हूँ भाई, क्यों बेवकूफ़ी में लगे हुए हो? अपने ये मोटिवेशन को निकालो अपने पिछवाड़े से और थोड़ा अपने अंदर आत्मविश्वास लाओ। आत्मविश्वास अपने अंदर जागृत करो बिल्कुल। उसके लिए आप जो करना है, सूर्य नमस्कार करना है या आपको सोया चाप खाना है, जो करना है आप करो। आत्मविश्वास लेके आओ और ऐसा ही अपने पर उसमें लग जाओ, हीरोपंती में या हीरोइनपंती में। यही चल रहा है भाई, यही चलते आ रहा है, आज से, से नहीं, हज़ारों हज़ारों सालों से यही चल रहा है दुनिया में, यही चलेगा। और इसी की हमें लगेगा कि इसी की ही जीत हो रही है। यानी जो ऑन रिकॉर्ड मीडिया, पहले तो ये ग्रंथ हुआ करते थे, अब ये आ गया है। ये सब बातें बताए कहाँ से, ये क्यों आई? क्योंकि ये सब क्रिकेट इस बड़े से इस सिस्टम का एक छोटा सा हिस्सा है। और मैं फिर कहता हूँ कि मैंने यहाँ पे कोई बड़ा खुलासा नहीं किया है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई न्याय मिले, ये मिले, वो मिले, वो तो अगर आप लोगों को लगता है आप करना, हम्म? हमें कुछ नहीं चाहिए न्याय व्याय। ये एक ऐसी वास्तविकता है मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मानना है तो बात को मानो, वीडियो को आगे बढ़ाओ, नहीं मानना है तो भाई भारत माता की जय हो।